बड़ा ही टफ कंपटीशन है भाई, स्टूडियो को तैयार करते करते बड़ा ही समस्या है। इस तरह से एंट्री लेनी पड़ेगी आज की वीडियो की। देखो, आज मैं आप लोगों से बात करने जा रहा हूं आज की वीडियो के बारे में। आज देखिए, टफ कंपटीशन Kangana Ranaut दे रही है कांग्रेस के बड़बोले नेताओं के सामने।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
देखिए, आज मैं आपको ना कुछ समझाने की कोशिश करूंगा। Rss ने एक बहुत बड़ा खेल किया है और 2029 तक वो खेल वैलिड होने वाला है। अब देखिए, अमित शाह, राजनाथ सिंह और नितिन गडकरी सब एक साइड में हो जाएंगे, लेकिन योगी आदित्यनाथ अगर 2022 का चुनाव भी अगर हार जाएंगे ना, तो 2029 में किस तरीके से वो लीड करेंगे बीजेपी को, ये आज मैं आपको समझाने जा रहा हूं। ये त्रिमूर्ति आप देख रहे हैं, इसके अपने अलग ही मायने निकाल सकते हैं आप। ये इतनी आसानी से फोटो खिंचाया नहीं गया है, इसके पीछे वो सारी वजह है जिसको लेकर के बीजेपी पर हमेशा से आरोप लग रहे थे। और यहां पर Rss ने अपना 2029 का बहुत बड़ा दाव खेल दिया है। अब योगी आदित्यनाथ को ग्लोबल बनाने की कोशिश उस मुहिम में लग चुके हैं। इस बात का ध्यान रखिएगा कि योगी आदित्यनाथ कभी भी Rss से जुड़े नहीं थे, लेकिन फिर भी उनकी स्वीकार्यता लगातार Rss के अंदर बढ़ती जा रही है। वजह मैं आपको आगे गिनाने जा रहा हूं, लेकिन आपको पता होना चाहिए।
ओके।
सुष्मिता स्वराज भी एक ऐसी महिला नेता थी, दिवंगत अब नेता हैं, वो भी Rss से नहीं जुड़ी थी, लेकिन उनकी भी स्वीकार्यता बीजेपी के अंदर थी। लेकिन योगी आदित्यनाथ में और सुषमा स्वराज में एक बहुत बड़ा अंतर है कि सुषमा स्वराज सिर्फ पार्टी तक सीमित रही और योगी आदित्यनाथ मुख्यमंत्री से प्रधानमंत्री कैंडिडेट बनते जा रहे हैं। आखिर दौड़ से अमित शाह, बाकी के बड़े दिग्गज नेता क्यों दूर रहे, ये बेसिक सा कंसेप्ट आपको मैं दे देता हूं। अब देखिए, मैं आपको पूरी कहानी बताऊंगा, लेकिन आपको एक बात बता देता हूं कि हमने कई बार मौके पर एनालाइज किया है और बताया है कि अमित शाह की जो चाहत है प्रधानमंत्री कुर्सी पर बैठने की, वो लगातार बढ़ी है। लेकिन अमित शाह को पता है कि स्थिति इतनी नहीं है उनकी, उनका इतना बड़ा जनाधार नहीं है कि उनको प्रोजेक्ट करेंगे और उनकी सत्ता में वापसी हो जाएगी। ठीक है, क्योंकि 2004 के बाद 10 साल लगे थे 2014 में प्रचंड जीत के लिए, तो मुख्यमंत्री मोदी को फेस बनाया गया था पीएम का, तो उसके बाद जो सोशल इंजीनियरिंग हुई और जो सपोर्ट बेस लगा, तो उसके बाद तो अंतर पड़ा। लेकिन Rss ने योगी आदित्यनाथ पर ही दाव क्यों खेला, मैं आपको समझा देता हूं। देखो, पहले आपको यह समझ में आना चाहिए, अभी राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होती है, उस बैठक में आपने एक बहुत एक अलग चीज महसूस की होगी कि पहली बार राजनीतिक जो प्रस्ताव है किसी मुख्यमंत्री ने पढ़ा है, वो भी सिटिंग मुख्यमंत्री से। अभी तक क्या नियम था बीजेपी के अंदर कि इस प्रस्ताव को कौन पढ़ सकता था? इस प्रस्ताव को सिर्फ केंद्र का वरिष्ठतम नेता पढ़ सकता था। लेकिन उन सबको दरकिनार करते हुए कि 2017, 18, 19 में हमें देखा कि राजनाथ सिंह जी ने पढ़ा था ये प्रस्ताव, लेकिन इस बार योगी आदित्यनाथ ने पढ़ा है, इसके मायने कहीं ज्यादा हो जाते हैं। यहीं से मायने निकालने शुरू हो गए कि 2029 की तैयारी हो चुकी है।
अब नरेंद्र मोदी के बाद पीएम कौन बनेगा, यहां पर सवाल था। तो जाहिर तौर पर है तैयारी अब किसकी है, योगी आदित्यनाथ की। वजह क्या है? वजह बहुत सारी है। देखिए, अब आपके मन में सवाल आ सकता है कि यार अमित शाह भी तो पीएम बन सकते हैं, आ, अच्छा काम तो नितिन गडकरी भी कर रहे हैं और अच्छा काम तो राजनाथ सिंह जी भी कर रहे हैं, लेकिन एज अ पीएम बनने में क्या समस्या आएगी? देखो, आरएसएस को क्या लगता है कि 2024 की तैयारी करनी नहीं उनको, उनको करनी है 2029 की तैयारी। अब जब वो 2029 की तैयारी कर रहे हैं तो 2029 की तैयारी में अगर आप राजनाथ सिंह की और नितिन गडकरी की एज देखेंगे तो दोनों 70 प्लस हो जाएंगे। राजनाथ सिंह जी कुछ 78 के आसपास हो जाएंगे और नितिन गडकरी कुछ 74-75 के आसपास हो जाएंगे। यहीं पर योगी आदित्यनाथ के लिए सबसे बड़ी बात हो जाती है कि उनकी उम्र अभी 50 साल के हैं और 29 तक वो ज्यादा नहीं होंगे। तो एक युवा है अभी फिलहाल, राजनीतिक भाषा में उनको कहा जाए अभी तो वो युवा है। तो इसीलिए उनकी उम्र को देखते हुए और योगी आदित्यनाथ के पास प्लस पॉइंट क्या है, उनकी युवा वाहिनी, हिंदू युवा वाहिनी, उनका एक प्लस पॉइंट है। ऐसे ही नरेंद्र मोदी का प्लस पॉइंट क्या था, उनका सपोर्ट बेस जो मुख्य प्रधानमंत्री बनने से पहले वो बना चुके थे, तो ये प्लस पॉइंट उनके पास है। तो योगी आदित्यनाथ को प्रोजेक्ट किया जा रहा है 2029 के लिए। अच्छा, यहां पर बात है अमित शाह। अमित शाह की पूछ तभी तक है जब तक नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बने हुए हैं। प्रधानमंत्री हटे नहीं कि अमित शाह की जो पूछ है वो लंबी गई नहीं। ये सिंपल सी बात है। RAVISH KUMAR से एक बार पूछा गया था एक बार उसमें इंटरव्यू में कि RAVISH KUMAR जी आपको क्या लगता है कि ओवररेटेड पॉलिटिशियन कौन सा है, तो उन्होंने आ, अमित शाह का नाम लिया था। उसकी वजह थी कई सारी, उसकी वजह थी तो उस पर बात नहीं करेंगे। बहरहाल हम अपने टॉपिक पर स्विच अप करते हैं। ये तीन तस्वीर आने का मतलब क्या है? यहां पर साफ तौर पर संदेश देने की कोशिश की जा रही है कि भैया हमारे अंदर कोई टूट फूट नहीं, पूरी एकता है, समस्या इसमें नहीं है। क्योंकि आप सबको पता है कई सारी बातें निकली थी कि देखिए योगी आदित्यनाथ के कोविड मिसमैनेजमेंट की वजह से नरेंद्र मोदी, अमित शाह हाई कमान पूर्ण रूप से इनसे खफा हो चुका है, इनको बर्थडे विश भी नहीं कर रहा है, इनसे बातचीत नहीं कर रहा है, अब मुख्यमंत्री ये नहीं रह सकते हैं। ये सारी बातें उठने लगी। तो ये प्रकारांतर रूप से अंदर पार्टी को खोखला कर रही थी और कार्यकर्ताओं के अंदर द्वंद्व को पैदा कर रही थी। उस द्वंद्व की वजह से बीजेपी की जो कार्यकर्ता है उनके साथ समस्या हो रही थी और वो थोड़े से थोड़े से वो कंफ्यूज हो रहे थे, भैया करें तो करें क्या, नदारत होते जा रहे थे। तो यहां पर एक संदेश अपने कैडर को देने की कोशिश है कि भैया सब कुछ अच्छा है, कोई समस्या नहीं है, आप मेहनत कीजिए। दूसरी बात, कोविड मिसमैनेजमेंट आरोप लगे थे, बहते हुई लाशें हमने गंगा में देखी थी, ऑक्सीजन की कमी हमने देखी थी, डॉक्टर कफील खान का केस आपको याद होगा, उन पर तो तमाम केसेस लगा दिए। अब हाई कोर्ट भी उनसे बोलता है कि केसेस क्यों लगाए हैं, जबकि ऐसा तो कुछ किया ही नहीं इन्होंने, बल्कि मदद की थी बच्चों की, सरकार की मदद करना चाह रहे थे। एएमयू में जो भाषण दिया था उसमें तो एकता की बात थी, अखंडता की बात थी, लेकिन आखिर योगी आदित्यनाथ की सरकार क्या कर रही है? तो लॉ एंड ऑर्डर की समस्या जो थी वो हमेशा सवाल उठता था। कोविड मिसमैनेजमेंट एक ऐसा टॉपिक था जो योगी आदित्यनाथ को हमेशा घेर रहा था। तो आप उसने पूरे प्रस्ताव में आपने देखा होगा तो वहां पर नरेंद्र मोदी अमित शाह दोनों ने मिलकर के कोविड को लेकर के, मैनेजमेंट को लेकर के दोनों ने क्या किया, इन दोनों की तारीफ कर दी। योगी आदित्यनाथ उनके कार्य की तारीफ कर दी और इस संदेश देने का पूरा माहौल बना दिया कि कोविड मैनेजमेंट, जिसको मिसमैनेजमेंट का नाम दिया जा रहा है, वो मिसमैनेजमेंट नहीं बल्कि बहुत अच्छा मेगा मैनेजमेंट उन्होंने किया, कई लोगों की जान बचाई और जो एक काम मुख्यमंत्री का हो सकता तो वो काम उन्होंने बेहतर तरीके से किया है। तो एक संदेश देने की कोशिश की गई है यहां पर अपने वोटरों को और जो वोटर नहीं है यूपी की जनता को। ये बात समझ में आ गई। तीसरी बात यहां पर यह है दोस्त, मुझे कई बार लगता है कि शायद मैंने गलत इतिहास पढ़ा। देश की आजादी 2014 में मिली हमें, अब तक शायद हम गुलाम भारत में रहे थे। कभी मौका मिले Kangana Ranaut से पूछना कि क्या हमारे देश के ईमानदार नेता अटल बिहारी वाजपेयी जी, क्या वो गुलाम भारत के पीएम थे? दूसरा यह भी चीज पूछना कि 2014 से पहले भी बीजेपी की सरकारें बनी अलग अलग राज्यों में, तो कौन से राज्यों की सरकारें बनी है? तो गुलाम भारत की भी सरकार बीजेपी बना चुकी, तो कोई पत्रकार को मौका मिले ना तो मुझे बता देना कि हम जैसे पत्रकारों को अगर कोशिश मिली तो आपको पता है वो धेड़ भून में हम कितने आगे हैं। और अगर एक लाइन में मैं कहूं तो Kangana Ranaut का बड़बोलापन, कांग्रेस के बड़बोलेपन जो नेता हैं उनके बड़बोलेपन से अगर मैं कंपेयर करूंगा तो दोनों ही एक जगह लगते हैं कि मुझे भैया कोई अंतर इसमें रहनी है। टफ कंपटीशन एक दूसरे को देते जा रहे हैं। देखो सलमान खुर्शीद की भी किताब आई है, उसमें एक हंगामा हो गया। मैं आपको बताऊंगा, कई बार तो मुझे ऐसा लगता है कि इनसे बयान इन नेताओं से जानबूझ करके कहलवाए जाते हैं, कहा जाता है कि ये आपको बयान देना है। अब आप कहेंगे कि भाई does it make any sense? अब मैं आपको बताऊं, कई बार मुझे क्या लगता है कि ऐसा होता है ना, ये बहुत बड़े बड़े नेता हैं, बहुत ईमानदार नेता है ना, ये मंत्री भी रह चुके हैं, है ना, कैबिनेट मंत्री भी रह चुके हैं, सब कुछ इनको दिया गया है। तो जब इनकी फाइल पहुंचती होगी ना, पहुंच गई होगी पहले ही, उनसे कह दिया गया होगा कि भैया आप अगर ये बयान दोगे तो हम आपकी एक्सटेंशन बढ़ा देंगे जेल में ना जाने की, है ना। अगर आप ऐसा बयान दोगे तो आपको दो तीन महीने और दो तीन साल की आपको मोहलत मिल जाएगी, और जब दोबारा आपकी एक्सपायरी आ जाएगी फिर दोबारा से आपको बयान देना, फिर आपकी हम दो तीन महीने की, दो तीन साल की हम आपकी डेट बढ़ा देंगे, फिर आप जो है अपने बयान दोबारा देते रहना। तो अपनी लाइफ बढ़ाने के लिए ऐसे ऐसे बयान कांग्रेस की तरफ से दिए जाते हैं। कई बार तो मुझे बहुत लगता है इस तरह से। देखो मुझे क्या लगता है, सल, आ, सलमान खुर्श, खुर्शीद ने, और मतलब उनकी किताब आई है अभी, ठीक है। अच्छा, जो किताब उन्होंने की दी है ना, वो जो लॉन्चिंग डेट है बिल्कुल सही है, देखा जाए कंट्रोवर्सी मिल गई, दस में से तीन लोग जाके पढ़ेंगे पढ़ेंगे, फ्री में कंट्रोवर्सी मिल जाती है, सही समय है क्योंकि यूपी का चुनाव है, किताब भी अयोध्या के ऊपर है, और सलमान खुर्शीद जो है वो सुप्रीम कोर्ट के एक वकील है और राम मंदिर पे उन्होंने बोला है, तो इसका मतलब यह है कि हमारी इच्छा बढ़ जाएगी, मतलब एक व्यक्ति इनसाइडर है और बेहतर समझ के साथ हमें समझाएगा, तो टाइम भी सही है, मौका भी सही है, दस्तूर भी सही है। लेकिन जब हिंदुत्व को ISIS के साथ कहते हैं कि आतंकवादी संगठन के साथ कंपेयर कर देते हैं, तो यहां पर समस्या हो जाती है थोड़ा सा। ऐसे बयान प्रकारांतर रूप से कांग्रेस को ही लेकर डूब जाते हैं। अब सब घेर दो रहे हैं इन लोगों को।
अब कई सारे एक्सपर्ट्स बोल रहे हैं कि जो खुर्शीद साहब हैं, इनके इस बयान की वजह से जो PRIYNKA GANDHI VADRA जो तिलक त्रिपुंड लगा के घूम रही हैं, सॉफ्ट हिंदुत्व का वो पेश कर रही हैं, वो दिखा रही हैं, अब उसका नुकसान झेलना पड़ेगा। हिंदू आतंकवादी एक छवि जा रही है, तो कांग्रेस के जो नेता हैं उनको भी थोड़ा सा समस्या हुई है। अब Ghulam Nabi Azad ने साफ तौर पर बोला कि हम इस बात से इत्तेफाक नहीं रखते, दोनों अलग अलग चीज है। उन्होंने खंडन कर दिया, बीजेपी नाराज, कांग्रेस नाराज, सब नाराज। यहां पर एक बात समझिए, ऐसे कई सारे मौके आए हैं जो ये छोटी छोटी बातें, अमूमन लगता तो हमें सिर्फ यही है कि एक शब्द है, लेकिन आपसे पूरी विधानसभा को खींच करके ले जाती हैं आपसे ये बातें। मैं आपको एक टाइमलाइन देने की कोशिश करता हूं। अब पहले दिग्विजय सिंह की बात कर लूं, वो भी इसी किताब के विमोचन में आए थे। दिग्विजय सिंह क्या कहते हैं, उन्होंने सावरकर की बात छेड़ी, पहले हिंदुत्व की बात छेड़ी कि मुगलों के टाइम तो खतरे में कभी रहा नहीं और अब आके हिंदू खतरे में आ गया, नॉनसेंस, ऐसी बातें वो करते हैं। लेकिन वहीं पर दिग्विजय सिंह ने सावरकर का जिक्र किया। अब उस जिक्र में क्या किया, उन्होंने बोला कि सावरकर कोई धार्मिक व्यक्ति थे नहीं, गौ को माता मानते नहीं थे, और दूसरी बात बीफ खाने से वो परहेज करते नहीं थे, तो बीफ खाने में क्या समस्या, तो ऐसी बात कर दी। मतलब सस्ती सस्ती पब्लिसिटी, सस्ती सस्ती पब्लिसिटी इन पार्टी को ले डूबती है। हाँ, मैं अपने वाक्यों की तरफ लौट के आता हूँ। Kangana Ranaut भी ऐसी करती हैं, सस्ती पब्लिसिटी, दिग्विजय सिंह सस्ती पब्लिसिटी। और जब किताब को आप जब लॉन्च कर रहे हैं तो आपको तो publicity, any publicity is the best publicity, चाहे नेगेटिव हो पॉजिटिव हो, किताब तो पड़ेगी, बिकी जाएगी। जो सेल्स का जो आपके मन में था कि बहुत ज्यादा इसकी रीच होनी चाहिए किताब की, वो बढ़ गई है। लेकिन कई ऐसे मैंने मौके देखे हैं कि विधानसभा हो, लोकसभा हो, कि ऐसे कुछ बयान जानबूझ करके दिए जाते हैं या फिर निकल जाते हैं कि जो प्रकारांतर रूप से देखा जाए तो बीजेपी को डायरेक्टली फायदा करते हैं। 2004 की बात बताता हूं मैं दोस्त आपको। सोनिया गांधी का वो बयान जब रैली में दिया गया था, उन्होंने कहा था 2004 में, बहुत ही संवेदनशील बयान था, और कहा था मौत का सौदागर, और विधानसभा चुनाव वो कांग्रेस हार जाती है। विश्लेषक कहते हैं कि वो एक वजह बन जाती है बहुत बड़ी। वहीं 2014 में अगर आप देखेंगे, जब लोकसभा के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आगे किया गया था कि ये देश के प्रधानमंत्री होंगे, तो वाद विवाद, मोदी जी कह रहे हैं कि चाय वाला देश का प्रधानमंत्री बनेगा, वो अपने माहौल बना रहे हैं, लेकिन कांग्रेसी नेता हैं, इन साहब ने क्या बोला, आ, शायद मणिशंकर अय्यर हैं, उन्होंने एक चीज बोली कि चाय वाला कभी देश का प्रधानमंत्री नहीं बनेगा, लो बन गया। आपकी छोटे छोटे बयान की वजह से कितना फायदा विपक्षी पार्टी को होता है, ये समझ तो आ, होनी चाहिए, लेकिन जो विश्लेषक हैं वो मानते हैं कि इसका भी बहुत बड़ा योगदान रहा। 2016-17 में अगर आप देखेंगे तो प्रधानमंत्री को नीच बोला गया था। गुजरात जब विधानसभा चुनाव हुआ था, कांग्रेस की तकरीबन अच्छी खासी सीटें आई थी, लेकिन बोला कि प्रधानमंत्री मोदी जो है एक नीच व्यक्ति है। जब ये बयान सामने निकल करके आता है तो क्या होता है कि दोस्त, ये पूरा जो चुनाव जो कांग्रेस जीतती दिखाई दे रही थी वो डंप हो जाती है, वो हार जाती है और बहुत कम मार्जिन से हारती है। और जब हार जाती है तो क्या होता है, विश्लेषक बताते हैं कि एक जो नीच वाला जो शब्द का प्रयोग मणिशंकर अय्यर ने किया था, ये चुनाव जिता ले गया बीजेपी को। अब मुझे बताइए, ऐसी RAHUL GANDHI ने कुछ कहा था, देश का चौकीदार से पहले एक और उनका बयान आया था, तो उसकी जो आया था बयान उसके बाद भी देखा जाए तो पता चला कि भैया विशेषज्ञ कहते हैं कि भैया कर दी गलती। अब यूपी विधानसभा चुनाव में माहौल बन रहा है, हवा भरती जा रही है PRIYNKA GANDHI, और यहाँ पर आप हिंदू को आईएसआईएस बता रहे हो, है ना, उससे कंपेयर कर रहे हो, और फिर आपके नेता को खंडन करना पड़ रहा है कि ऐसा कुछ नहीं है, गलत बात है। तो आप ये सब चीज को देखिए। बाकी Kangana Ranaut पे तो बात करना बेवकूफी है भाई। अगर समझदारी है तो फिर ठीक है, हमारा देश 2014 के बाद आजाद हुआ था।
अरे भाई आउटरो।
आह, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा तीन व्हाट्सएप ग्रुप पे। जय हिंद, वंदे मातरम। Stay updated, stay educated, सत्यमेव जयते। नमस्कार।